नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं C I S F fireman constable के फ़िज़िकल डेट के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो किसी भी गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए आप हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब कर लें। आइए दोस्तों, अपना वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, C I F C I S F fireman constable, जिसमें कि आपकी टोटल नंबर ऑफ पोस्ट थी 1145 और जिस इसके एप्लीकेशन दोस्तों आपके स्टार्ट हुए थे 29 जनवरी तक स्टार्ट हुए थे और ये आपके चले थे 4 मार्च तक इसके लिए एप्लीकेशन चले थे। और दोस्तों इसमें जो लगभग टोटल जो अप्लाई किए गए हैं फॉर्म वो आपके अप्रॉक्स 10 लाख के करीब दोस्तों आपके जो फॉर्म हैं वो भरे गए हैं, जो कि अपने आप में ही काफ़ी बड़ा रेशियो है दोस्तों। तो दोस्तों बहुत लोग बता रहे हैं कि सी I S F के जो कांस्टेबल के जो फिज़िकल हैं वो मई में होंगे, लेकिन दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि मई में फ़िज़िकल होने के आपके कोई भी चांसेस नहीं हैं। हम पूरे रीज़न के साथ आपको इस चीज़ को समझाएंगे। देखिए दोस्तों, सी I S F में अभी फ़िलहाल ए एस आई और एल डी सी के मेडिकल ख़त्म हुए हैं 30 अप्रैल को। और दोस्तों अभी सी I S F में आपकी 3 वैकेंसीज पेंडिंग में हैं। पहली है आपकी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की, दूसरी है आपकी फायरमैन की, और दोस्तों शायद आपको ये ना पता हो लेकिन एस एस सी जी डी की जो वैकेंसी है वो भी सी I S F के अंडर ही आती है, वही इसके फिज़िकल कंडक्ट कराएगी। तो आपकी फ़िलहाल 3 वैकेंसीज पेंडिंग में है सी I S F के अंदर। और सी I S F कभी भी ऐसा नहीं करती है कि दो भर्तियों को पैरेलल लेकर चले, यानी कि दो भर्तियों के प्रोसेस एक साथ वो कभी नहीं कराती है, वो एक भर्ती को ही लेकर चलती है। तो दोस्तों ऐसे में जो आपके अगर मई में फ़िज़िकल होते तो ऑब्वियसली आपकी जो एडमिट कार्ड है वो आपके 3 हफ्ते पहले ही रिलीज़ कर दिए जाते, लेकिन अभी तक एडमिट कार्ड की कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो इससे पता चलता है कि मई में आपके फ़िज़िकल बिल्कुल नहीं होने वाले, क्योंकि अगर होते तो आपके एडमिट कार्ड अब तक आ चुके होते। अब दोस्तों बात करें जून, जून की, तो दोस्तों जून में एस एस सी जी डी के फ़िज़िकल होने के पूरे पूरे चांसेस हैं और ये फ़िज़िकल आपके लगभग 1.5 महीने चलेंगे। तो इससे दोस्तों ना तो आपके फ़िज़िकल जून में होने वाले और ना ही आपके फ़िज़िकल जुलाई में होने वाले। फिर दोस्तों जो सी I S F है वो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का रिटन एग्ज़ाम कराएगी, जो 2019 की जो वैकेंसी है उसका रिटन एग्ज़ाम होगा। तो दोस्तों आपकी जो फायरमैन की जो फिज़िकल हैं वो या तो इस साल होंगे नहीं, अगर होंगे तो इसके जो एडमिट कार्ड है आपको सितंबर या अक्टूबर में देखने को मिलेंगे, अदरवाइज़ ये आपके नेक्स्ट ईयर होंगे। लेकिन दोस्तों CISF कभी भी दो वैकेंसीज़ को एक साथ लेकर नहीं चलती है, वो पहले जीडी के फिजिकल कराएगी, फिर रिटन एग्ज़ाम होगा हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का, देन आपका चांस आएगा। तो दोस्तों आप अपना फिज़िकल पर पूरा फोकस रखिए, आप अपना फिज़िकल की तैयारी मत छोड़िए। हाँ ये है कि अभी इतना फोकस नहीं है, लेकिन अभी आप धीरे धीरे करोगे तो जब तक फिज़िकल आएंगे तब तक आप अपने आप को आराम से प्रिपेयर कर लोगे और साथ ही आप रिटन एग्ज़ाम की तैयारी भी साथ ही साथ करती जाइए, जिसको आप जिससे कि आपको लास्ट टाइम पर कोई भी टेंशन नहीं होगी, आप बिल्कुल ही फ्रीली होंगे कि मेरा तो सब कुछ प्रिपेयर है। तो इसलिए आप अपनी तैयारियां बिल्कुल भी लूजनेस नहीं लाइए, आप अपनी पूरे फोकस के साथ अपनी तैयारी करिए। तो दोस्तों इस वीडियो में हमें यही इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी और इस उसमें बिल्कुल मत रहिएगा कि आपके फिज़िकल मई में है। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो में इतना ही और जैसे ही हमें कोई और इन्फॉर्मेशन मिलेगी हम आपको तुरंत इन्फॉर्म करेंगे। उसके लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।